इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kalpatru की तरफ से डिप्लोमा और BBTech वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर सिविल इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Kalpatru प्रोजेक्ट इंटरनेशनल लिमिटेड की तरफ से निकाला गया है। यहाँ पर डिप्लोमा और BBTech वालों के लिए वैकेंसी निकाली गई है और इन सभी पोस्टों में अप्लाई करने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। ये सभी पोजीशंस आपकी साउथ इंडिया के लिए रहने वाली हैं और इन पोस्टों में अप्लाई करने के लिए मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पर आपकी 45 साल रखी गई है। तो सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है assistant engineer, senior engineer, assistant manager और डिप्टी मैनेजर के लिए। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने BBTech किया है सिविल इंजीनियरिंग में या फिर आपने डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास 5 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है किसी भी हाई राइज, कॉमर्शियल या फिर रेसिडेंशियल बिल्डिंग वर्क का, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है foreman, reinforcement and bar bending के लिए। यहाँ पर आपको बताया है अगर आपके पास हाई राइज बिल्डिंग का वर्क एक्सपीरियंस है मिनिमम 5 ईयर का, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इंजीनियर, डिप्टी मैनेजर, मैनेजर और सीनियर मैनेजर के लिए। यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने BBTech किया है सिविल इंजीनियरिंग में या फिर आपने डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास 5 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सेफ्टी में। यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने BBTech किया है सिविल में या फिर आपने डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में और उसके साथ ही आपने डिप्लोमा किया है सेफ्टी इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास 5 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगर आपने BBTech या फिर डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास इतना एक्सपीरियंस है, आप इन पोस्टों के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना अपडेटेड CV लेना है, उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको लेना है, सेल्फ टेस्ट करना है और आपको पहुंच जाना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। इंटरव्यू यहाँ पर आपका होने वाला है 15 अक्टूबर को सुबह 10 बजे से शाम के 4 बजे तक। तो जो भी दोस्त हमारे इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप इनकी नियरेस्ट लोकेशन में आते हैं, आप ये इंटरव्यू दे सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।